तो जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे हो आप सभी लोग। I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, भारत सरकार के द्वारा यहां पर सभी स्टूडेंट के लिए एक नई योजना की शुरुआत की जा रही है जिसका नाम है PM internship yojana. और ज़्यादातर कैंडिडेट ऐसे होंगे जो कि इस योजना के बारे में बिल्कुल भी नहीं जानते हैं। तो अगर ये वीडियो आप तक पहुँचा है ना, तो इस वीडियो को आप सभी लोग पूरा अंत तक वॉच कीजिएगा, क्योंकि pm internship yojana kya hai, इसके लाभ कैसे आपको मिल सकता है, उसके बारे में प्रॉपर मैं आपको यहाँ पर जानकारी देने जा रहा हूँ। और देखिए, सबसे खास बात जानते हैं इसमें क्या है। इसमें अगर आप आवेदन करते हो, आपका नाम आता है, तो प्रति महीने यानी कि हर माह आपको पाँच पाँच हजार रुपये स्टाइफंड दिया जाएगा। इसका ऑनलाइन आवेदन भी पूरी तरीके से स्टार्ट हो चुका है। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल होने वाला है। वीडियो को आप सभी लोग बिल्कुल अंत तक वॉच कीजिएगा। और चैनल पर अगर आप सभी लोग पहली बार या फिर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा इसी प्रकार के अपडेट के लिए। तो दोस्तों, आइए बिना समय गवाए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। मैं बात कर रहा हूँ भारत सरकार के द्वारा ये जो pm internship yojana चलाई जा रही है, इसका लाभ आप कैसे उठा पाओगे। तो सबसे पहले तो मैं आपको इस योजना के फायदे बताऊंगा। तो नंबर वन की अगर मैं बात करूंगा तो इसमें आपको पांच हजार रुपए प्रति माह स्टाइफंड के रूप में दिया जाएगा। जब शुरुआत में आप ज्वाइन करोगे तो छह हजार रुपए दिया जाएगा और उसके बाद प्रति माह आपको पाँच पाँच हजार रुपए स्टाइफंड दिया जाएगा पूरे एक साल के लिए। नंबर दो की मैं बात करूंगा तो एक साल में साठ हजार रुपए आपको दिया जाएगा, यानी कि प्रति माह आपको पाँच पाँच हजार रुपए दिए जाएंगे। अब हम बात करेंगे कि आखिर ये योजना क्या है, इसके बारे में मैं आपको अच्छे तरीके से जानकारी दूंगा। उसके बाद कौन कौन से लोग जो है इसके लिए आवेदन कर सकते हैं, फार्म भर सकते हैं, वो मैं आपको अच्छे तरीके से समझाऊंगा। उसके अलावा क्या प्रोसेस है, इसमें किसी प्रकार का एग्जाम होगा कि नहीं होगा, वो भी मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा। उसके अलावा क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे और पैसा कब और कैसे मिलेगा, उसके बारे में भी पूरी जानकारी मैं आपको आज के वीडियो में देने वाला हूं। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों कि देखिए 2024-25 में ये जो बजट की घोषणा की गई थी, जो कि हमारे भारत देश के जो वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमण जी के द्वारा, उन्होंने ये घोषणा किया था कि 2024-25 में तकरीबन एक करोड़ विद्यार्थियों को जो है इस pm internship yojana से जोड़ा जाएगा। यानी कि एक करोड़ लोगों का यहां पर लक्ष्य रखा गया है, इतने विद्यार्थियों को pm internship yojana का लाभ दिया जाएगा। जिसमें होगा क्या कि आपको यहां पर स्किल सिखाई जाएगी और आगे चल करके जानते हैं आपको क्या होगा, स्किल तो सिखाई ही जाएगी, साथ में आपको यहां पर सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा जो कि एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होगा, जहां पर आप काम करोगे और आगे चल करके वो सर्टिफिकेट अगर आप कहीं भी लगाते हो ना तो जॉब में सबसे पहले प्राथमिकता आपको दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, ये सबसे बड़ा यहां पर बेनिफिट है। तो शुरुआत में तो 2024-25 की अगर मैं बात करूंगा तो एक करोड़ कैंडिडेट को लक्ष्य रखा गया है कि इस pm internship yojana से जोड़ा जाएगा। लेकिन फिलहाल पहले खेप की अगर मैं बात करूंगा तो सवा एक लाख लोगों को इस योजना का लाभ दिया जाएगा। भारत सरकार की टॉप 500 जो कंपनियां हैं, देखिए सबसे पहले मैं आपको यहां पर यह बताना चाहता हूं कि PM internship आखिर होता क्या है। तो दोस्तों, हमारे देश के जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जिसमें टाटा, बिरला, विप्रो, उसके अलावा और भी कई सारी कंपनियों के नाम आते हैं, उसमें आप जो है एक कर्मचारी बनकर के काम करोगे और एज ए लर्नर बन के काम करोगे। वहां पर आपको सिखाया जाएगा और सीखने के आपको प्रति माह जो है पाँच हजार रुपये यहाँ पर स्टाइफंड दिया जाएगा। और उसके बाद क्या होगा दोस्तों, जब आपका एक साल की अवधि पूरी हो जाएगी तो वहां से आपको एक एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा और वो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जो है ना वो आप किसी भी कंपनी में लगा करके आसानी से जॉब कर सकते हो। उस स्थिति में आपको प्राथमिकता सबसे पहले जो है दी जाएगी। तो शुरुआत में भारत की जो टॉप 500 कंपनियां हैं उनमें से किसी एक कंपनी में आपको काम करने का मौका मिलेगा। एज ए लर्नर बन करके आप वहां पर काम करोगे। देखिए मिनिमम क्वालिफिकेशन की अगर मैं बात करूंगा तो यहां पर बताया गया है कि अगर आप दसवीं पास हो तो इस pm internship yojana के लिए अप्लाई कर सकते हो और मैक्सिमम योग्यता को लेकर के यहां पर किसी प्रकार का कोई भी क्राइटेरिया नहीं बताया गया है। मतलब कि अगर आप बारहवीं पास हो तो भी अप्लाई कर सकते हो, आपने ग्रेजुएशन पास कर रखा है तो भी इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, आईटीआई कर रखा है, पॉलिटेक्निक कर रखा है तो भी जो है आप इस योजना का लाभ उठा सकते हो। एज क्राइटेरिया की अगर मैं बात करूंगा तो मिनिमम यहां पर 21 साल और मैक्सिमम यहां पर 24 साल रखा गया है। मतलब कि 21 साल से कम आपका उम्र नहीं होना चाहिए और मैक्सिमम एज की अगर मैं बात करूंगा तो 24 साल से आपका एज ज्यादा नहीं होना चाहिए, तभी जाकर के आप इस जो है योजना का लाभ उठा सकते हो। रजिस्ट्रेशन की अगर मैं बात करूंगा दोस्तों तो 12 अक्टूबर से इसका रजिस्ट्रेशन पूरी तरीके से स्टार्ट हो चुका है और इसका जो internship होगा वो 3 दिसंबर से पूरी तरीके से स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों आज तारीख है 24 अक्टूबर। अभी देखिए इसका रजिस्ट्रेशन पूरी तरीके से स्टार्ट है, जो कि आप pm internship yojana के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के आप इसमें जो है रजिस्ट्रेशन कर सकते हो आसानी से, किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत जो है नहीं होगी। जैसा कि मैंने आपको बताया है कि स्टाइफंड के रूप में शुरुआत में जब आप ज्वाइन करोगे ना तो छह हजार रुपए आपको दिया जाएगा, उसके बाद प्रति माह आपको पाँच पाँच हजार रुपए दिया जाएगा पूरे एक साल के लिए, यानी कि बारह महीने के लिए ये पूरी तरीके से pm internship yojana जो है आपके लिए होगी। यहाँ अवधि की अगर मैं बात करूंगा तो बारह महीने के लिए यहाँ पर आपको इस योजना का लाभ दिया जाएगा। उसके बाद क्या होगा, समय सीमा कंप्लीट होने के बाद में आपको जो है यहाँ पर एक सर्टिफिकेट भी आपको दिया जाएगा और वो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आप कहीं भी लगा करके बड़ी बड़ी कंपनियों में आप आसानी से नौकरी प्राप्त कर सकते हो और उस स्थिति में आपको प्राथमिकता सबसे ज्यादा दिया जाएगा। देखिए ये जो स्टाइफंड दिया जाएगा पाँच हजार रुपए का, इसमें दोस्तों क्या होगा कि जो साढ़े चार हजार रुपए आपको दिया जाएगा, यानी कि चार हजार पाँच सौ रुपए जो दिया जाएगा वो दिया जाएगा केंद्र सरकार से। बाकी आपको जो पाँच सौ रुपए दिया जाएगा जिस कंपनी में आप काम करोगे एज ए लर्नर बन करके, तो पाँच सौ रुपए वो कंपनी आपको यहाँ पर दे, देगी। और देखिए सबसे बड़ी बात यहाँ पर जानते क्या है कि आपको किसी दूसरे राज्य में जाने की जरूरत नहीं है, आपके आसपास यानी कि घर के आसपास में ही आपको वहां पर पोस्टिंग दी जाएगी। तो ये सबसे अच्छी बात है, मतलब कि कहीं दूर जाकर के आपको इस internship yojana का लाभ नहीं दिया जाएगा, आपके घर के आसपास में ही आप जो है इसमें काम कर सकते हो। अब यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन से वे लोग हैं जो कि इसमें नहीं भर पाएंगे। देखिए फॉर्म कौन से लोग नहीं भर पाएंगे उसके बारे में अच्छी तरीके से आप लोग समझ लीजिएगा। सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर देना चाहता हूँ कि इसमें किसी प्रकार का कोई भी रिटन एग्जाम नहीं होगा, आपका किसी प्रकार का कोई भी परीक्षा नहीं होगा। फार्म आप भर देंगे, उसके बाद अगर आपका नाम आएगा तो अलॉटमेंट लेटर आपके घर जो है पहुंचा दिया जाएगा। उसके बाद जो है दूसरे नंबर की अगर मैं बात करूंगा तो पारिवारिक आय यानी कि फैमिली इनकम जो है वो 8 लाख से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर आपके पारिवारिक आय जो है वो 8 लाख से अगर ज़्यादा है तो आप इस योजना का लाभ जो है नहीं उठा पाओगे। उसके अलावा आपका जो एज है वो 21 साल से कम नहीं होना चाहिए और 24 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। मिनिमम जो आपका एज है ना वो 21 साल से कम नहीं होना चाहिए। अगर 21 साल से कम आपका एज है तो आप इस योजना का लाभ नहीं उठा पाओगे। और मैक्सिमम की अगर मैं बात करूँगा तो 24 साल से ज़्यादा अगर आपका एज होगा तो इस योजना का लाभ आप जो है नहीं उठा पाओगे। उसके अलावा सरकारी कर्मचारी यानी कि आपके घर में आपके मम्मी या फिर जो पापा हैं वो सरकारी कर्मचारी नहीं होने चाहिए। अगर सरकारी कर्मचारी है, गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, तो उस स्थिति में आप इस pm internship yojana का लाभ जो है नहीं उठा पाओगे। उसके अलावा फुल टाइम कर्मचारी भी नहीं होने चाहिए, सरकारी विभाग हो या फिर प्राइवेट विभाग हो, अगर आप जो है किसी विभाग में फुल टाइम जॉब कर रहे हो तो भी आप जो है इस विभाग, इस योजना का जो है लाभ यहाँ पर नहीं उठा पाओगे। तो ये सारी चीजें मैंने आपको बता दिया है कि कौन-कौन से लोग ऐसे हैं जो कि फॉर्म इसमें भर सकते हैं और कौन-कौन से लोग ऐसे हैं जो कि इस pm internship yojana का लाभ जो है नहीं उठा पाएंगे। देखिए दोस्तों, सबसे बड़ी बात जानते हैं क्या है कि देखिए काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि हमारे भारत देश में बेरोजगार हैं, अच्छे क्वालिफिकेशन के बावजूद भी वे बेरोजगार हैं। तो अगर आपको इस pm internship yojana का लाभ उठाना है तो तुरंत आप सभी लोग रजिस्ट्रेशन कर दीजिए। देखिए इस योजना का जो मुख्य उद्देश्य है वो विद्यार्थियों को स्किल सिखाना है, क्योंकि जब आपके पास स्किल होगा तो आपके पास जो है काम की कोई भी कमी नहीं होगी। किसी भी कंपनी में अगर आप जाओगे, क्योंकि आपके पास एक्सपीरियंस है काम का और आपके पास सर्टिफिकेट है, तो आपको जो है आसानी से रख लिया जाएगा। अच्छी सैलरी पैकेज के साथ में आपको जो है जॉब मिल जाएगी आसानी के साथ में। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। देखिए अगर आप जो है एलिजिबल हो इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए तो pm internship yojana का लाभ आप सभी लोग जरूर से जरूर उठाइएगा।